आगे बढ़ रहे हैं, बड़ी खबर का रुख कर रहे हैं जोधपुर से, जहां पर वायुसेना के हैलीकॉप्टर से वायु सैनिक गिरा है। यह बड़ी खबर, वायुसेना के हेलीकॉप्टर से एक वायु सैनिक गिरा है। हादसा कायलाना क्षेत्र में यह हादसा हुआ है, जहां पर वायु सैनिक पुलिस प्रशासन पूरे क्षेत्र में सर्च ऑपरेशन फिलहाल कर रहा है। तो बड़ी खबर इस वक्त की, बड़ी खबर जोधपुर से, वायुसेना के हेलीकॉप्टर से एक सैनिक के गिरने की खबर है। कायलाना क्षेत्र में बताया जा रहा है जहां पर यह सैनिक गिरा है। वहीं पुलिस प्रशासन पूरे क्षेत्र में इस वक्त सर्च ऑपरेशन चला रहा है। अरुण जी मीडिया संवाददाता खबर पर जानकारी के साथ जुड़ रहे हैं। अरुण, अभी क्या कहा जा रहा है इस पूरी घटना को लेकर?
सुमित, मैं बताना चाहूंगा चूंकि सेना से जुड़ा हुआ ये मामला, इसलिए मीडिया के सामने कोई भी अधिकारी सामने नहीं आ रहे, लेकिन जो तस्वीर हमने भेजी है उस तस्वीर जी न्यूज के दर्शकों को सबसे पहले दिखा रहे हैं। जोधपुर के कायलाना झील का ये क्षेत्र है। मैं कैमरामैन शिव को कहूँ वो दिखाने का प्रयास करेगा। ये झील है जिस झील में सुबह रिहर्सल चल रही थी और रिहर्सल के दौरान एक वायु सैनिक है जो हेलीकॉप्टर में जो रेस्क्यू ऑपरेशन की जो रिहर्सल की जा रही थी उस दरमियान उससे गिर गया था और उसके बाद में जो है प्रशासन तुरंत मौके पर पहुंचा है। सेना के जवान और सेना के अधिकारी मौके पर पहुंच चुके हैं, वायुसेना के अधिकारी पहुंच चुके हैं और पुलिस जो स्थानीय पुलिस है वो भी यहाँ पहुंच चुकी है। एसडीआरएफ की टीम भी यहाँ मौके पर आई है, एम्बुलेंस आ चुकी है और अभी आप देख सकते हैं तस्वीर हम दूर से दिखाई दे रहा है क्योंकि हम लोगों को नजदीक नहीं जाने दिया जा रहा है, इसलिए हम दूर से दिखाने का प्रयास कर रहे हैं। आप देखिए वो तालाब की झील के अंदर एक बोट दिखाई दे रही है जिस बोट से वो रेस्क्यू और सर्च ऑपरेशन चलाया जा रहा है। तो कह सकते हैं प्रशासन अब सर्च करने में लगा है और रिहर्सल के दौरान जो रेस्क्यू ऑपरेशन का रिहर्सल प्रोग्राम चल रहा था उसके दौरान वायु सैनिक है जो हेलीकॉप्टर से गिर गया था और इसको लेकर प्रशासन अब सर्च अभियान चला रहा है। सुमित,
अभी जानना चाहेंगे आखिर कैसे ये हादसा कहा जाएगा सीधे तौर पर, और अभी जो डेस्टिनेशन है जहां पर ये पूरा हादसा हुआ है उसे लेकर किस तरीके से तमाम चीजों को अब ऑपरेट किया जा रहा है। हालांकि हम देख सकते हैं कि काफी दूर से आप इन तमाम चीजों को देख रहे हैं।
बिल्कुल सुमित, मैं बताना चाहूंगा जिस तरह से ये हादसा हुआ था, हादसा होने के तुरंत बाद पुलिस कंट्रोल रूम को सूचना मिली थी और कंट्रोल रूम के साथ साथ जो है यहाँ के जो एक एनजीओ है मालवीय बंधु, जो इस कायलाना झील को बारीकी से जानते हैं, उनको भी बुलाया गया है और, और जो जगह घिरे है उस जगह नाव के द्वारा आप देख सकते हैं। दोबारा कहूंगा शिव को, को दिखाए कि जिस तरह से नाव से सर्च अभियान चलाया जा रहा है, सेना के तमाम अधिकारी पहुंच चुके हैं, मेडिकल टीम यहाँ पहुंच चुकी है, पुलिस प्रशासन मौके पर है और तमाम वो जो आपदा राहत में काम करने वाले कार्मिक है वो यहाँ पहुंच चुके हैं और रेस्क्यू कर रहे हैं, सर्च कर रहे हैं किसी भी तरह वायुसेना को समय रहते बाहर निकाल लिया जाए, क्योंकि अब से कुछ देर पहले की घटना है, यानी कि हम कह सकते हैं करीब एक घंटे पहले ये घटना हुई है। उसके बाद में तमाम प्रशासनिक अमला यहाँ पहुंच चुका है और वायुसेना की तलाश जारी है। सुमित,
अरुण, आखिर किस तरीके का ये ऑपरेशन था, कोई ट्रेनिंग थी जिस दौरान ये घटना हुई?
हाँ सुमित, बिल्कुल जिस तरह से अभी पिछले कुछ दिनों से Air Force है जो ये लगातार अभ्यास करती आ रही है, चाहे बात करें जोधपुर के सिविल एरिया की, रातानाडा एरिया में पिछले दिनों मरीज को रेस्क्यू करने का हो, आपदा अगर आती है तो किस तरह से वायुसेना काम करती है, और वही है जो आज ये रिहर्सल का पॉइंट था जब रिहर्सल किया जा रहा था। अब ये बाद में मालूम चलेगा कि ये लापरवाही कैसे हुई, क्योंकि Helicopter से वायु सैनिक का गिरना बहुत बड़ी बात होती है। उन्होंने क्या तमाम वो सेफ्टी नॉर्म्स नहीं अपनाए थे जो अपनाने चाहिए, और कैसे ये झील के अंदर गिरा है, तो कह सकते हैं ये जांच का विषय होगा।
बिल्कुल कई सवाल हैं जिसके जवाब आना बाकी है।
लेकिन फिलहाल जो प्राथमिकता है प्रशासन की और सेना के जवानों की।
हालांकि सबसे पहले जो प्राथमिकता है वो है इस सोल्जर के रेस्क्यू का, उसे किस तरीके से जो है रेस्क्यू किया जाता है। फिलहाल कोशिशें जो है वो लगातार की जा रही हैं। और आप नजर बनाए रखिए, आपके पास अपडेट के लिए आते रहेंगे। फिलहाल आपका बहुत शुक्रिया। चलो अब रुक करते हैं, फटाफट खबरों का दिखाते हैं आपको सुपरफास्ट।